इंडिया के अंदर रियलमी ने लॉन्च किया अपना Realme C55 smartphone को 28 मार्च को। इस स्मार्टफोन का फर्स्ट सेल है गाइस। एंड यहाँ पे मैंने बात कर लिया है 28 मार्च को इस स्मार्टफोन को बाय करेंगे एंड उसके बाद Camera टेस्ट, unboxing या कोई प्रॉब्लम होगा इस स्मार्टफोन में तो एक डेडिकेटेड वीडियो बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो अगर आप चैनल पे नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आप चाहते हो कि आपको एक हेल्पफुल वीडियो मिले Realme C55 को लेकर तो सब्सक्राइब कर सकते हो। लेकिन गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में, क्या क्या फीचर दिया गया है, मतलब गाइस जो फीचर दिए गए हैं और जो प्राइस दिया गया है, प्राइस डिजर्व करता है ये स्मार्टफोन या नहीं, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है प्रतीक, आप सभी देख रहे हैं Tech Tok. तो यहाँ पे शुरुआत करते हैं इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन एंड लुक से। डिज़ाइन एंड लुक काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है। 7.89 mm के थिकनेस के साथ आता है गाइस। एक बॉक्सी सा हमें डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। नीचे 3.5 mm जैक दिया गया है। अभी बहुत सारे स्मार्टफोन लॉन्च हुए 2023 के अंदर, बट यहाँ पे 3.5 mm जैक हमें नहीं देखने को मिल रहा था। बहुत समय के बाद 3.5 mm जैक देखने को मिला Realme C55 में। यहाँ पे टाइप सी का सपोर्ट और एक सिंगल स्पीकर दिया हुआ है गाइस। यहाँ पे सिंगल स्पीकर के हिसाब से काफ़ी लाउड आवाज़ सुनने को मिलता है। यहाँ पे इस स्मार्टफोन का जो बैक पैनल है वो पॉलीकार्बोनेट से बनाया गया है, यानी प्लास्टिक से बनाया गया है गाइस। बट यहाँ पे आप डिज़ाइन देखोगे तो डिज़ाइन काफ़ी अच्छा किया गया है रियलमी कंपनी की तरफ से। रियलमी ने यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन काम किया है डिज़ाइन को लेकर। यहाँ पे 6.72 इंच की IPS LCD type की Display देखने को मिल जाती है, जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। 680 निट्स की Display देखने को मिल जा रही है गाइस। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि 680 निट्स थोड़ा कम दिया इन्होंने, क्योंकि जब आप इस स्मार्टफोन को धूप में यूज़ करोगे ना, वहाँ पे आपको थोड़ा कम ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। धूप में यूज़ करते समय हो सकता है आपको प्रॉब्लम देखने को मिले। अब स्मार्टफोन को खरीदते हैं गाइस, फिर unboxing वीडियो दूंगा तो वहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि धूप में यूज़ करते समय प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है या नहीं। और इसी के साथ इस बार रियलमी ने एक बहुत ही अच्छा फीचर ऐड किया है इस स्मार्टफोन के अंदर, जिसे हम कहते हैं मिनी कैप्सूल गाइस। यहाँ पे आप देखेंगे सेंटर में पंच होल Display देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ यहाँ पे आपको एक मिनी कैप्सूल, एक लाइनअप होगा गाइस, जहाँ पे आपको सारे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको कोई व्हाट्सअप पे मैसेज कर रहा है, ब्राउजर की तरफ से कोई नोटिफिकेशन आ रहा है, तो यहाँ पे आपको लाइनअप में देखेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन बारीक बारीक से मिल जाएंगे। और ये जो मिनी कैप्सूल का कॉन्सेप्ट है गाइस, ये एप्पल से कॉपी किया गया है। एप्पल अपने स्मार्टफोन में मिनी कैप्सूल का ऑप्शन देता था गाइस, तो इस बार रियलमी ने कहा लाओ हम भी ट्राई करके देखते हैं कि हमारे स्मार्टफोन में मिनी कैप्सूल ऑप्शन यूज करने के बाद कैसा लुक देखने को मिलता है और हमारे यूजर को कितना पसंद आता है। तो ये कॉन्सेप्ट कॉपी किया गया है एप्पल से गाइस। इसी के साथ बात करें इस स्मार्टफोन के Performance के बारे में, तो ये स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक हेलोई जी के प्रोसेसर के साथ में गाइस, जो कि एक 4G processor है। ये स्मार्टफोन 5G को सपोर्ट नहीं करेगा। अब यहाँ पे जो इस स्मार्टफोन के अंदर Performance है गाइस, अब यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा कि कैसा Performance देखने को मिलता है नॉर्मल यूज़र के लिए, कि हैवी यूज़ कर पाएंगे, गेम खेलने पे हीट करता है या नहीं, लैग करता है या नहीं, ये तो यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा। तो थोड़ा वेट कर लो, 28 तारीख को इसका फर्स्ट सेल है, 28 तारीख को मैं इसे बाय करूंगा। 29 या 30 तारीख तक आप तक वीडियो पहुंच जाएगी। एंड इसी के साथ बात करें कैमरे के बारे में, तो बैक साइड में डुअल कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो प्राइमरी Camera है, जो मेन Camera है, वो है 64 मेगापिक्सल का। फ्रंट में हमें 8 मेगापिक्सल का एक सेल्फी Camera देखने को मिल जाता है। इसी के साथ गाइस 5000 mAh की बैटरी के साथ आता है ये स्मार्टफोन। काफ़ी बड़ी बात है यार, ग्यारह हज़ार रुपये के रेंज में 5000 mAh की बैटरी देना काफ़ी बड़ी बात है। यहाँ पे 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। अब यहाँ पे आप खुद सोचिए कि अभी ग्यारह हज़ार रुपये के रेंज में किसी भी स्मार्टफोन में 33 वाट का चार्जर नहीं दिया गया था, बट रियलमी ने यहाँ पे 5000 mAh बैटरी के साथ साथ 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी दिया गया है। तो यहाँ पे अभी तक इस वीडियो में मैंने आपके साथ जितने भी फीचर शेयर किए गए ग्यारह हज़ार रुपये के हिसाब से काफ़ी अच्छे देखने को मिले। ग्यारह हज़ार रुपये ये स्मार्टफोन डिज़र्व करता है गाइस, काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल रहा है प्राइस के हिसाब से। ग्यारह हज़ार रुपये ले रहे हैं, बट पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, वो भी 33 वॉट के फास्ट चार्जिंग के साथ में आ रहा है। मिनी कैप्सूल आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, 6.72 इंच की बिग Display देखने को मिल रही है। और यहाँ पे मैंने अभी तक आपके साथ आधा ही फीचर शेयर किया है, बाकी सारे फीचर गाइस आपके साथ शेयर करूंगा अनबॉक्सिंग वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, ग्यारह हज़ार रुपये के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। अब मेरा एक्साइटमेंट बढ़ रहा है गाइस कि कब इस स्मार्टफोन का फर्स्ट सेल हो, कब इसे बाय करूं और कब आप लोगों को अनबॉक्सिंग वीडियो दूं। तो गाइस वेट करो थोड़ा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।